हेलो दोस्तों नमस्कार वेलकम तो दिस अमेजिंग प्लेटफॉर्म टॉप 10 प्लासेज मैं अभिशेक कुमार आपको गडित पढ़ा रहा हूं जिसमें हम लोग गड़ती आगमन का सिध्धान पढ़ रहे हैं हैं तो हमलों गड़ती आगमन के सिध्धानत की पिछली वीड़ियो में Sum67 तक कवर किया था आज की वीडियो में हम प्रसंख Internet 18 से में सब्षाश करेंगे करें देख्याइथ करते सवाल है एक प्लस दो प्लस तीन और डाट डाट प्लस यन इस लेसं और गरेश यदा और यदे एक बस टूर्प्लस त्रीलरी अल टर प्लसफी ती हम लोग क्या सुरुवात करते हैं हमारा सबसे पहला स्टेप होता है यन बराबर हम क्या रखें एक लीजे हम सबसे पहले यन बराबर क्या रखते हैं एक के लिए लीजे यन बराबर एक के लिए सत्यता की जाच करते हैं तो यन बराबर अगर एक लेंगे तो हमारा जो यह साइड होगा उस इस बार से लेज देन का प्रयोग किया गया है एक बटा अट ब्रैकेट में टुइंटु यूण प्लस वन का होल स्क्वर्ड थि हो जाएगा वन इस लेज दैन एक बटा आठ्ट नौर एक तीन का क्या हो जाएगा ठीक है यदि हम भाग दें क्या करें भाग दे या वैसी है और यहां भी इसी बात को दूसरी भासना में लिखने हो लिखना चाहें हम लोग तो कैसे लिख सकते हैं एक जो है वो छोटा है आठ एक अन्नम आठ कितना बचेगा एक दस्मलव बढ़ागी जिरू उतारेंगे तो हो जाएगा फिर से आठ एक एक के लिए दिया गया दिया गया कथन क्या है दिया गया कथन क्या है सत्य है ठीक है अगर यन बरावर एक के लिए दिया गया कथन सत्य है तो हम बात करेंगे किसके लिए मान लेते हैं माना यन बरावर किसके लिए के के लिए चलिए हम लोग क्या लिखेंगे अब पी के स्ट स्टेटमेंट हो जाएगा such that जो पीके स्टेटमेंट हो जाएगा वह हो जाएगा one plus two plus three plus dot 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 plus K is less than is less than 1 बटा 8 bracket में two K plus one का क्या whole square ठीक है ना इसे हम लोग क्या मानते हैं समी करणा नंबर एक मानते हैं क्या करते हैं को β안ई सिद्धान कर सकें तो लिखेंगे यन बराबर के लिए यन बराबर किसके लिए के लिए negative अगए आगे अगए अगरिन बडाबर के लिए आगे अगए अगर फेटर Synes है अगे बढ़ेंगे और लिखेंगे क्या मानेंगे माना यन बराबर के प्लस वन के लिए के प्लस वन के लिए यन बराबर के प्लस वन के लिए सत्यता की जाज करेंगे तुम्हारा जो स्टेटमेंट हो जाएगा वो हो जाएगा पी के पी के प्लस वन सच दैट वान प्लस टू प्लस थ्री प्लस कि दीएगा क्या हो जाएगा हमारे पास के प्लेस बन्ठ इसलेस दैन यहां क्या हो जाएगा एक बांट ज़े हाँ और यहां क्या हो जाएगा हमारे पास र का अंदर गुड़ा सब्सक्राइन यREE को ओं सलव करने के लिए तो और करेंगे हम लोग समीकड Agy करेंगी इस प्रकार की है ठीक है जब बराबर कच्छी निक्वल का साइन नहीं हो रहा होता है तो लगाने के जो तरीके वो आप ध्यान से दिखिए हम क्या करेंगे समीकर एक से समीकर कहां से एक से समीकर एक हमारे पास क्या है समीकर एक है एक प्लस दो प्लस तीन प्लस डाट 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 प्लस क्या कै देखे कinaire Turk कै फिर क्या हो जाएगा लेस दैन इतना एक बटा आठ ब्रैकेट में two ke उन का क्या हो जाएगा how को रूलिस होगा तो हम दोनों पच्छों में क्या आड कर रहाए क्या लिख रहे हैं दोनों कि बच्छों में देखिए हमें कुछ भी नहीं करना है अब देखिए यह तो जो पूरा पत है वह हमारे यहां मिल गया दूसरे वाले समिकरण में हमें सिर्फ और सिर्फ यह प्रूब करना है यह 2k हल करेंगे ति यह हो जाएगा प्लस दो दूना चार के और प्लस के प्लस बन अगर इसका बटा एक कर लें तीसाथ का गुड़ा भी यहां हो जाएगा ती क्या हो जाएगा लेस्दैन एक बटा आठ ब्रैकेट में अब देखें पूरा हल कर रहे हम लोग यह हो जाएगा 4K स्क स्कुयर प्लस चार और अठ बारह के प्लस आठ और कितना हो जाएगा अनौango धीक है ना हम लोग इसे क्या लिख सकते हैं हम लोग से लिख सकते हैं ठीक के प्लस थिरी का क्या हो तो हमने क्या कर दिया है आपका पूरा समिकर्द़े क्ẫnाइगा और अगर प्लस टूू प्लस थ्री प्लस डाट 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 प्लस के प्लस के प्लस वन हर बार ऐसे लिखते रहें तो अंतिम में जो मिलेगा अंति में जो हमें मिलेगा वो क्या मिलेगा यहीं मिलेगा ठीक है ना यह देखे ध्यान से यह हमारा क्यों सा समीकड़ है समीकड़ नंबर ठीक है हम लोग क्या करेंगे समीकड़ एक से ही तो समीकड़ दो लाएं है समीकड़ एक से ही तो समीकड़ दो लाएं है तो लिखेंग ब्रसेंग प्रसंख्या 18 18 का है यह हल रहा ठीक है आई वोप आपको समझ आया होगा नोट कर लिजिए या फिर स्क्रीन सूट कर लीजिए बढ़ते हम लोग अपने अगले प्रस्षन की और हमारा अगला प्रस्षन है प्रसंख्या 19 क्या हमारे पास प्रसंख्या 19 प्रसंख्या 19 में कह रहे हैं कि यन ब्रैकेट में यन प्लस वन अगले ब्रैकेट में यन प्लस फाइब इंटू में हैं सब कह रहे हैं संख्या यह जो इस प्रकार से संख्या मिलेगी वह संख्या तीन का एक गुड़ज है क्या है एक गुड़ज ठीक है जहांस देखिए संख्या क्या है तीन का एक क्या है गुड़ज है अगर संख्या तीन का क्या है एक गुड़ज है तो हम लोग क्या करेंगे रूप करने का प्रयास करते हैं तो सबसे पहले हमारा काम क्या होता है दिए के statement को अपनी format में लिखें क्या लिखेंगे लिखेंगे पी आफ यन सच देट क्या लिखेंगे यन ब्रैकेट में यन प्लस वन अगले ब्रैकेट में यन प्लस फाइब ठीक है आगे क्या लिखेंगे संख्या तीन का गुडज है संख्या तीन का क्या है गुडज है ठीक है अब यह बात कितनी सत्य है इसके लिए तो हम लोग सबसे पहले यन बराबर एक रखके सिद्ध करेंगे अगर यन बराबर एक के लिए सिद्ध होती है तो दो के लिए तो करेंगे नहीं तीन के लिए करेंगे नह क्यों कि गड़ती है बने सिद्धान से हमें प्रूब करना है हम लोग क्या करते हैं सबसे पहले तो यह बराबर एक लिए प्रूब करके देखते हैं मानते हैं कि माना यह बराबर क्या माना यह बराबर एक अगर यहन बराबर एक के लिए सत्य होगा तो आगे की बाते करेंगे हम द्यास देखे पी आफ वन सच देट जहाजा यहन दिख रहा है हर जगा हम लोग क्या रखेंगे एक यह हो जाएगा एक ब्रैकेट में एक प्लेस एक अगले ब्रैकेट में एक प्लेस पांच संख्या तीन का क्या है गुड़ज संख्या 3 क्या है गुडज आगे देखिए यह हो जाएगा दो एक और एक दो और पांच और एक छे चे दूनी बारह यहां मिलेगा में क्या बारह बारह जो है वह संख्या तीन का क्या है गुडज है संख्या तीन का क्या है गुडज है ठीक है यह 12 जो है वो संख्या तीन का क्या है गुडज है तो इस प्रकार से यह जो हमारी संख्या हो जाएगी वो क्या हो जाएगी गुडज है तीन की इसलिए यह बात क्या हो जाएगी सत्य हो जाएगी लिखें यह सत्य है ख्यास देखिये अब यहन बराबर के लिए सत्य होगा हमारा हम लोग के लिए पूंप करेंगे किसके लिए के लिए इन बराबर ज़िए लिए लन बराबर के लिए तो हमारा स्टैट्मेंट हो जाएगा prik смож we पी के सचधेट के ब्रैकेट में के फ्लास एगले प्लस पाँंच संख्या 3 का क्या है गुड़ज है चानी थेच़ी यह थे लीजे तीन फेचान इसंसे नहीं चानी से और वो तीन से नहीं कट रहा है यह तुस्से हमारा कोई लेना देना नहीं है लेकिन यह तीम कट रहा है ना जो इसमें बुड़ा होगी जो संख्या बनेगी वह पूरी संख्या ही तीन से क्या होगी डिवीजीबल होगी समझ पा रहे हैं आप जैसे उदान की तौर पर देख लिजिए छह लिखा है यहां लिखा है 400 प्लस तीन ब्रैकेट में 200 बड़ा कितना तीन तो हम बात करें कि क्या संख्या 3 से टिवीजीबल है तो यह संख्या क्या हो जाएगी तीन से डिवीजीबल हो जाएगी आपको इस 400 और इस 200 पे ध्हान देने कि आवशकता नहीं है हम इस तीन को कॉमन कर लेंगे ति हो जाएगे कितना दो ब्रैकेट में 400 प्लस 200 ठीक है और ओवर आल तीन से कट हो गया ठीक है तो इस प्रकार से संख्या होती है ध्यांस देखिए अब हम लोग इसी माध्यम से क्या करेंगे इसे प्रूब करने का प्यास करेंगे ध्यांस देखिए कैसे यह संख्या हो गई हमारी ठीक है इसे हम लोग क्या माल लेते तीनियम माल लेते हैं क्या माल लेते हैं तीनियम के ब्रैकेट में के प्ल के तो हम लोग पहले माने इसलिए के नहीं माने हैं यन मान लीजे ए मान लीजे बी मान लीजे आप कुछ भी मान सकते हैं लेकिन ध्यान रखिए कि तीन के साथ जिस भी संख्या का गुड़ा हो रहा है उसका उससे लेना देना नहीं है यदि तीन है तो संख्या ही तीन से क्या नहीं लिखे लिख देते हैं क्या लिखते हैं यहन बराबर के के लिए कि दिया गया कि कथन क्या है सत्य ठीक है आई यहां सॉल करते हैं पी के स्टेट्मेंट माना यहन बराबर के प्लस वन के लिए के प्लस वन के लिए तो यहां क्या हो जाएगा यहां हो जाएगा पी ब्रैकेट में के प्लस वन सच दैट ठीक है क्या हो जाएगा यहां हो जाएगा के कमान रखिया के प्लस वन यह क्या हो जाएगा के प्लस वन प्लस वन यहां क्या हो तीन का तीन का एक गुड़ेज है संख्या तीन का एक क्या है गुड़ेज है चलिए इसे सौल करने का प्रयास करते हैं तो यह क्या हो जाएगा हमारे पास यह हमारे पास हो जाएगा के प्लेस वन क्या हो जाएगा के प्लेस टू और क्या हो जाएगा के प्लेस है आगे क्या हो से क्या लिख देते हैं k plus 6 k plus one into k plus two ठीक है आगे संख्या तीन का क्या है गुड़ेज है संख्या 3 क्या है गुड़ेज है देखे वैसे ऐसे तो प्रूब करना नहीं है हमें क्या करना है इस स्टेट्मेंट का वहां प्रयोग करना ही करना है समझ पा रहें आप कि कैसे प्रूब करें कि यह यह जो स्टेट्मेंट है उसमें इसे भी क्या करें हम लोग इंक्लूट करें क्या करें इंक्लूट करें तो इंक्लूट करने के लिए हम लोग क्या करेंगे अब भाया हमें इसी समीकड को क्या करना पड़ेगा हल करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा यह देखिए तीन ब्रैकेट है मारे पास इन तीनों ब्रैकटों को क्या करना सबसे पहले इसका गुड़ा करेंगे दिया क्या हो जाएगा के स्क्वाइर क्या हो जाएगा के स्क्वाइर ठीक है फिर क्या हो जाएगा के फिर छे का करेंगे तो छे के प्लेस यहां क्या हो जाएगा के प्लेस टू यह हो जाएगा के स्क्वाइर प्लेस साथ के प्लेस कितना आचहे और इंटू कितना के प्लेस तु द्याद के आगे क्या हो जाएगा आगे हम लोग gleich किन दूसे लिखेंगे यहां कितना के क्यू प्लैस यहां करेंगे तो कितना हो जाएगा यह टू सेवन और टू नाइन के स्क्वाइर और चौदर च्वाइर बीस के प्लस कितना बार ठीक है अब देखे ध्यान से अगर हम लोग इसका भी गुड़ा करें किसका इन तीनों का गुड़ा करें तो क्या बनेगा ठीक के थीक है तो हितना हो जायेगा के क्योंडस प्लस 5 और एक श्य्क्रीशं हो एर-पस्षाइब की इतना पखड़ी इसी अलग ठीक है तो ल irrespons क्या रहेगा चैक और रहे आठीक हे फ्लस क्या रहेगा पांच के रहेगा जो बच गया उस्त आगले बेर लिखिए जबस्विग क्या लिखे अलग लिखे क्यों क्यूब तो पूरा हमने लिख लिया था 6K स्क्वाइर लिखा यहां कितना बचा 3K स्क्वाइर बचा है प्लस क्या बचा 5 क्या हमने लिखा है तो कितना बचेगा 15K बचेगा प्लस पूरा का पूरा 12 बचेगा बचेगा की नहीं बचेगा हम लोग यह लाए है और जो बच गया वो क्या हो जाएगा प्लस यहां से तीन कॉमन हो सकता है देखे तीन इसमें भी है इसमें भी है इसमें भी है यहां हो जाएगा क्या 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 लिखेंगे क्या लिखेंगे तीन यम प्लस क्या लिखेंगे आगे लिखेंगे 3 bracket में K square plus 5 K plus 4 ठीक है आपको ध्यान हो हमने उदहर्ण में यह आपको बताया कि यह देखे यहां भी 3 है और क्या है यहां भी 3 है इसलिए यह पूरी संख्या ही 3 का क्या है गुड़ज है संख्या ही 3 का क्या है गुड़ज है इसलिए हम लोग यह जो बात यहां बोल रहे थे व बाविद भी हो जाएगी ठीक है आखना यहां लोग क्या करेंगे जहां हमने मानरा और बना देंगे ठीक है और उस समिकर्ड़ में क्याा लिखेंगे समीकर्ड एक से मान रखने पर तो यह हमारा मान रखा गया है ठीक है न लिखेंगे क्या अतह पी यम आई से क्या होता है फार आल इन इस ऐलिमेंट आप ने चुरल नंबर के लिए दिया गया कथन क्या है सत्य है या दिया गया कथन जो है वो संख्या तीन का क्या है गुड़ज है ध्यां से देख लीजे और नोट भी कर लीजे आई होप आपको समझाया होगा देखें बढ़ते हम लोग अपने अगले प्रस्च्टिक और प्रसंख्या हमारा है वीस है प्रसंख्या 20 है 10 की पावर तू यान-1-10 की पावर टू यान-1-1 संख्या 11 से भाज्ज है संख्या 11 से भाज्ज है सांख्या 1& क्या है भाज ठीक है अब ध्यांज देखिए अगर ये संख्या से भाज हैं से लगाया से यह भी है तीन का गुड़ज मतलब 3 भी भाज है क्यारा मतलब इंद्स इंद्स सब्सक्राइब करें चाहिं करेंगं नह Haws देखिए अब लोग लिए चreetमें कि यह भाज है देखे यह बराबर एक का यह लिए दिया से देखे यह बराबर एक के लिए यह हो जाएगा पीवन सच दैट क्या हो जाएगा दरस इंटू दो की पावर दो यह की जगा कितना लिखेंगे एक माइनस वन प्लस वन ठीक है यह क्या हो जाएगा दस दो एक अंदम दो दो में से गया एक दस प्लस कितना एक और दस प्लस एक का मतलब कितना 11 ठीक है और यह क्या है यहां लिखते रहे हम लोग संख्या 11 से भाज्य है संख्या 11 से भाज्य है संख्या 11 से क्या है भाज्य है सही बात है अगर भाज है तो क्या लिखेंगे यन बराबर एक के लिए दिया गया कथन सत्य है तो यन बराबर एक के लिए कि लिए किसके लिए के के लिए किसके माना यन बराबर के के लिए कि यह हो जाएगा पी के कि हो जाएगा हमारे पास पी के सच देट दस की पावर टू के माइनस वन प्लस वन ठीक है क्या हो जाएगा संख्या 11 से भाज्य है संख्या 11 से क्या है भाज्य है ठीक है संख्या 11 से क्या हो गई भाज्य हो गई अब आगे देखी ध्यान से आगर के से भाज्य है तो हम लोग क्या कर रहे हैं इसे इसे देखे इसी पूरी बात को हम लोग क्या मान सकते हैं तीन मतलब 11 11 की टम में कुछ मान सकते हैं जैसे क्य है कि है क्यों क्यों संख्याहे वह 11 सभाज है अभी तो हम लोगे टीन से लगा था थी साथ तीसलिए उमने क्या दिग दिया खिल धिए अगली लाहीं क्या लिए नहीं लिए यदि बराबर कि के लिए माना यन बराबर k प्लेस वन के लिए क्या हो जाएगा p k प्लेस 1 क्या हो जाएगा 10 की पावर 2 x k प्लेस 1 संख्या 11 से भाज है संख्या 11 से क्या है भाज है ठेक है ज्रक्राइब करने का प्यास करते हैं प्लाइब यह जाए कितना 10 की पावर के सब्सक्राइब सब्सक्राइब तीक अब ध्यादन देखिए हाँ यह क्या है ग्यार्आ हम है और यह क्या हमारे पास ठीक है यह से रहते हैं नई तो यह भूल जाते हैं अर बार यह जाएगा संख्या divis compare ए उपाज्य है और यह भी हो जाएगा संख्या 11-1 जो अब आझर हैं है का थो हमारे पास यहां क्या हो जाएगा दस की पावर टू के प्लास वन प्लास वन ठीक है धर क вариант करेंगे तो ॐ थियुंत तो 10 ki power 2 k प्लस One और प्लस One शंखिया 13 से भाज separately अ moluk 120 के का प्रियोग कैसे करें इसके अंदर हमें टूट के माइन सवं चाहिए क्या चाहिए टूके माइन सवन तो क्या करते हैं हम हम लोग इसे लिखने के और दखें लिखने के तरीका क्या होगा हम लोग इसे लिखते हैं 10 की पाव्यर 2 k I fellay ब्लस भंस में क्या धित Normally से 관심 है क्या चाहिए थिच्षा ouaisओं क्या हो जाएगा 10 और फ्लस टू ठीक है संख्याइ 11 से क्या है धाज है देखे इसे हम लोग तोडएंगे क्योंकि ऐसे कैसे लिख लेते हैं इसलिग ले इसलिख तक दसकी पावर 2 x 10 की पावर 2 के माइनस 1 और ठीक है ना देखें हम लोगों Nej हैं और यह क्या हो गया 10 की पावड हुए 2 के देखन से आगे अम लोग इसे कैसे लिखेंगे थिखेंगे इसे कैसे लिखेंगे हम लोगों ने इसे क्या मान लिया इस पूरे पद को 11 यम मान रखा है कितना मान रखा है 11 यम तो यह जो पूरी टर्म है वो से हम लोग क्या लिख देंगे यह एती हो जाएगा 1100 यम ठीक है ना ध्यादस आप देखे तो आपको दिख रहा होगा यह जो पूरा नंबर है वह पूरा नंबर 11 से divisible है समझ पा रहे हैं मतलब जो लाइन हम यहां लिखते चले आ रहे हैं वह लाइन क्या हो गई है सत्य हो गई क्या हो समी करेड़ दो में कि समी करेड़ एक सी समी करेड़ एक से मान रखने पर देख्य हम लोगों ने वैलु रख दी एक तो के माइनस हो ग Olsen प्लाव और लीवाल गोरा पार मंर जान है कना है जो कि क्या है यहां संख्य11 से खाइज के लिए बात सत्य के लिए और कया निधो नंबर के लिए जो दिया आई होप आपको सवाली समझ आई होगी तो नोट कर लीजिए आई होप वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सस्क्राइब कीजिए फिर मिलेंगे नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत झाल झाल